Hello students and welcome back to your own channel Singh creation education. और आज हमारी आगाज़ neet 2022 की एमसीक्यू सीरीज़ का डे टू है, जिसके अंदर हम आगे के काफ़ी सारे एमसीक्यू क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, because इस चैनल पर मैं सभी neet एस्पिरेंट के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू सीरीज स्टार्ट कर चुकी हूँ, जिसका नाम है आगाज़ neet 2022, जिसके अंदर आपको biology की कंप्लीट रिवीजन करवाई जाएगी, प्लस जितने भी एमसीक्यू आपकी एनसीईआरटी की बुक प्लस आपकी रेफरेंस बुक से बन सकते हैं विद इन योर सिलेबस, वो सारे एमसीक्यू यहाँ पर मैं आपको प्रैक्टिस करवाने वाली हूँ, ताकि जो आपका मेन एग्जामिनेशन होगा उस एग्जाम के अंदर कोई भी ऐसा क्वेश्चन ना हो जो आपके लिए न्यू हो, आपने ना किया हो। हर एक क्वेश्चन ऐसा होगा जो कि आपने पहले से किया हुआ है, सिर्फ उसकी लैंग्वेज चेंज होगी और उस लैंग्वेज को आपको कैसे पढ़ना है वो भी हम इन वीडियोस के ज़रिए सीखेंगे। जैसा कि आप जानते हैं, हमेशा मैं आपसे यही कहती हूँ कि आप चाहे कितने भी कंसेप्ट्स क्लियर करें, लेकिन स-, ज-, आपकी जो प्रिपरेशन है वो तभी कंप्लीट होती है जब आप उसके क्वेश्चंस को ट्राई करोगे। तो आज हम वही करने वाले हैं, हम काफ़ी सारे क्वेश्चंस यहाँ पर आज कवर करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को इसका डे वन की जो लिंक है, डे वन जो मैंने वीडियो अपलोड की थी उसकी लिंक आपको मिल जाएगी, प्लीज़ उसे भी ज़रूर देखना क्योंकि काफ़ी क्वेश्चंस मैंने उस वीडियो में भी कवर किए हैं। तो फर्स्ट हमारा क्वेश्चन है, the principle of competitive exclusion was initiated by. जो कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन का जो प्रिंसिपल था वो किसने इनिशिएट किया था? आप लोग अपने आंसर्स जो है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। इन केस आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ, जिससे कि मुझे पता लगेगा कि ओके इस कंसेप्ट में आपको प्रॉब्लम है तो मैं उसे आपको एक्सप्लेन करूंगी। करेक्ट ऑप्शन है option number C, G F Gause. ठीक है, next question, large woody vines are more commonly found in. Large woody vines are more commonly found in, and the correct option here is option number D, tropical rain forest. जो लार्ज वुडी वाइन्स हैं इनका मोस्ट कॉमनली कहाँ पर मिलना होता है, इनफैक्ट आपको सबसे ज़्यादा कहाँ पर देखने को मिलेंगी, एरिया इनका किस फॉरेस्ट में देखने को मिलेंगी, tropical rain forest. So guys ये जो है मैं आपको complete MCQ series complete biology की करवा रही हूँ, ठीक है। बट अगर आप लोग वो स्टूडेंट्स हो जिन्होंने अपनी प्रिपरेशन अभी तक कंप्लीट नहीं की है और आप चैप्टर बाय चैप्टर अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो, तो आपके लिए एमसीक्यू सीरीज मैं ऑलरेडी स्टार्ट कर चुकी हूँ unacademy पर, जहां पर मैं आपको फ्री लाइव क्लासेस के जरिए आपको यहां पर हर एक चैप्टर के chapter wise topic wise MCQ सॉल्व करवाऊंगी। तो अगर आप लोग कंप्लीटली एक चैप्टर के एमसीक्यूज करना चाहते हो, topic wise chapter wise MCQs करना चाहते हो, तो आप लोग मेरी unacademy की लाइव क्लासेस ज्वाइन कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा। आज यानी 26 जनवरी को 11 बजे, दिन में 11 बजे मेरी क्लास है, जिसका टॉपिक है बायोटेक्नोलॉजी की क्वेश्चन हम करेंगे। और दूसरी क्लास मेरी 2 बजे है, जिसका टॉपिक होगा ह्यूमन रिप्रोडक्शन। ठीक है, तो इसके हम क्वेश्चंस करने वाले हैं। रिपब्लिक डे की बहुत अच्छी सेल आप कह सकते हो, एक ऑफर चल रहा है unacademy पर जो कि 25 से 27 जैन तक अप्लाई होगा, जिसमें आप जो आपका सब्सक्रिप्शन है उसके ऊपर कुछ ना कुछ एड ऑन सब्सक्रिप्शन पा सकते हो। 6 मंथ्स के सब्सक्रिप्शन में 3 मंथ्स का एक्सटेंशन पा सकते हो। इस तरीके के काफ़ी सारे ऑफर्स हैं। आप अगर मेरा code Singh creations education use करोगे, you will get 10% off. Okay, price hike यहाँ पर होने वाला है, तो आप लोग यहाँ पर रेगुलर प्राइस के ज़रिए ही आ, आप अगर अभी ले लेते हो रिपब्लिक डे की स्पेशल सेल में तो आपको काफ़ी अच्छा डिस्काउंट मिल जाएगा। प्लस जो 2023 के लिए स्टूडेंट्स यहाँ पर प्रिपेयर कर रहे हैं neet के लिए, उनके लिए स्पेशल बैच स्टार्ट कर दिया गया है, 27 जैन से कर दिया जाएगा। आप वहाँ पर अपनी प्रिपरेशन को और ज़्यादा बूस्टअप कर सकते हो। एक्साइटिंग रिवॉर्ड्स है इन योर प्रोडिजी एग्जामिनेशन, जिसके बारे में मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। सेकेंड एग्जाम आपका 29 जैन को होगा। ये आपके लिए स्कॉलरशिप के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एग्जाम है। आप स्कॉलरशिप इससे एक तरीके से हासिल कर सकते हो, जो कि आपके लिए बहुत काम आने वाली है। ओके, तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Maximum number of existing transgenic animal is of. ज़्यादा नंबर में ट्रांसजेनिक एनिमल किस में पाए जाते हैं? पिग की स्पीशीज में, फिश में, माइस में या काउ में? And the correct option here is mice. That's the main reason कि हम ज़्यादातर एक्सपेरिमेंट माइस के ऊपर करते हैं। ठीक है, Tobacco plants resistant to a nematode, they have been developed by the introduction of DNA that produced in the host cell. देखो टोबैको का जो प्लांट है वो रेसिस्टेंट है, ठीक है, किसके? नेमाटोड के लिए। नेमाटोड उस पर ग्रो नहीं होगा। नाउ उसको हमने रेसिस्टेंट कैसे बनाया? हमने उसको आ, एक तरीके से उसको डेवलप किया है। क्लियर? हमने क्या किया है? उसको प्रोड्यूस किया है होस्ट सेल के अंदर with the introduction of DNA. तो ऐसा रेसिस्टेंट जो उसके अंदर एक तरीके से एबिलिटी आई है वो किस वजह से आई है? And the correct option here is option number A, both sense और एंटी सेंस आरएनए की वजह से। ठीक है, अगर किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो बच्चों प्लीज बताओ। I know आपने इसका आंसर सही किया, और अगर गलत किया है तो जानो आपने यहाँ पर डीएनए का इंट्रोडक्शन कराया, तो डीएनए के बाद क्या बनेगा आपका? आरएनए। ठीक है, एमआरएनए जो है आपका एमआरएनए जो है वो आपका क्या होता है, इसी से तो आपका प्रोटीन बनता है, है ना। चलो, the bacterial structure which helps in respiration and DNA replication is. देखो बैक्टीरिया के अंदर उसका कौन सा स्ट्रक्चर है जो उसको रेस्पिरेशन में और डीएनए के सिंथेसिस में, डीएनए के रेप्लिकेशन में हेल्प करेगा? <clears throat> ऑप्शन नंबर डी मीजोसोम। भाई मीजोसोम ना सारे काम कर लेता है, बीच में आता है सारे काम कर लेता है, एक्सोसोम वगैरह के आ, वजह से इसका काम रुकेगा नहीं। मीजोसोम का मेन काम है बैक्टीरिया का स्ट्रक्चर है, क्या काम है इसका? रेस्पिरेशन में हेल्प कर देगा और डीएनए के रेप्लिकेशन में हेल्प कर देगा, राइट। चलो बोर तो नहीं हो रहे? नेक्स्ट क्वेश्चन करें, रेडी हो सारे, है ना? यस बोलो, जल्दी से बोलो। हाँ बिल्कुल। चलो, which of the following restriction enzyme produces blunt ends? इनमें से कौन सा रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है जो कि ब्लंट एंड प्रोड्यूस करेगा? स्टिकी एंड्स और ब्लंट एंड्स के बारे में पता है ना? ब्लंट एंड्स क्या होते हैं, स्टिकी एंड्स क्या होते हैं, बताओ। कौन सा रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है जो कि यहाँ पर कॉज करेगा blunt ends? And the correct option here will be option number B, eco R V. Clear? Eco R V. ये चीज आपके माइंड में क्लियर होनी चाहिए। कट करने वाला रेस्ट्रिक्शन एंजाइम होता है और अलग-अलग यहाँ पर बनते हैं एंड्स। ब्लंट एंड का मतलब क्या है कि इस तरीके से एंड बनते हैं, ठीक है। और स्टिकी एंड का मतलब क्या होता है? स्टिकी एंड का मतलब क्या होता है? कुछ इस तरीके से एंड बनते हैं, ठीक है, ठीक है। यहाँ पर बाइंडिंग हो सकती है, प्राइमर लगा सकते हो, यहाँ पर प्राइमर लगा सकते हो। चलो, an example of endomycorrhiza is, endomycorrhiza का एग्जाम्पल क्या होगा? Correct, option number A, Glomus. Nitrogen content in amide is, amides के अंदर नाइट्रोजन कंटेंट कितना होता है? आप में से कई बच्चे होंगे जिन्होंने इस इंफॉर्मेशन को एनसीईआरटी में मिस किया होगा। तो वही चीज मैं आपको बताना चाहती हूँ, आप किसी भी चैप्टर को बहुत अच्छे से तभी प्रिपेयर कर पाते हो जब आप उसके एमसीक्यूज करते हो, right. And the correct option here is option number B, more than amino acid. जो आपके अमीनो एसिड होते हैं ना, उससे ज्यादा कंटेंट होता है अमाइड्स के अंदर नाइट्रोजन का, राइट। चलो, Himgiri developed by hybridization and selection for disease resistant against rust pathogen is a variety of chilli, maize, sugarcane और wheat. हिमगिरी भाई जिसको हम हाइब्रिडाइजेशन डेवलप करते हैं, ये किसकी वैरायटी है? It is a variety of option number D, wheat. Correct है तुम्हारा ये आंसर। अपने आप को 4 मार्क्स दो और लास्ट में अपना स्कोर भी जरूर कमेंट कर देना, ठीक है। चलो, among the following edible fishes which one is a marine fish having rich source of omega 3 fatty acid? जितनी भी एडिबल फिशेज यहाँ पर मेंशन है उनमें से एक मरीन फिश है जो कि ओमेगा 3 फैटी एसिड, जो कि हमारी बॉडी के लिए अच्छे होते हैं, उनका रिच सोर्स है। Option number D, Michael Jackson की बहन मैकरल, है ना। चलो, लीफ टेंड्रिल्स, नो ऑफेंस, वो मैंने मजाक में बोला है। Leaf tendrils are found in, leaf tendrils किस में मिलते हैं? पी, क्यूकुम्बर, ग्रेप वाइन या all of these. And the correct option here is option number A, pea. Okay, leaf tendrils आपको पी प्लांट के अंदर देखने को मिलेंगे। Specialised epidermal cells surrounding the guard cell are called. हम उन सेल को क्या कहते हैं, उन एपिडर्मल सेल्स को क्या कहते हैं जो कि गार्ड सेल को सराउंड करते हैं? ये बहुत टू द पॉइंट आपका क्वेश्चन है, आप बिल्कुल वन वर्ड में इसका आंसर बताओगे। क्या होगा answer? Option number C, subsidiary cell. ठीक है, सब्सिडरी सेल्स वो स्पेशलाइज्ड एपिडर्मल सेल होते हैं जो कि गार्ड सेल को सराउंड करते हैं। देखो, गार्ड सेल प्रोटेक्ट करेगा, गार्ड सेल को प्रोटेक्ट करने वाले कौन है? सब्सिडरी सेल। ठीक है, in Mendel's dihybrid cross for seed shape, देखो दो कैरेक्टर्स ले लिए इन्होंने, सीड की शेप और सीड का कलर। ठीक है, तो एफ टू प्रोजेनी जो है उसने प्रोड्यूस किया जीनोटाइप ये, ठीक है, रिस्पेक्टिवली इसका रेशियो क्या निकलेगा? डाई हाइब्रिड क्रॉस है, मोनोहाइब्रिड मतलब एक ही कैरेक्टर, डाई हाइब्रिड मतलब दो कैरेक्टर्स, इनका इसने क्या करा दिया? क्रॉसिंग ओवर कराया, जीनोटाइप आपके पास आ गया। F two progeny produced with genotype are respectively. Correct option is option number C, two is to two is to four is to one. Clear? Clear है ये चीज? आप इसका क्रॉसिंग ओवर करा के देखो, आपको इसका आंसर मिलेगा। ठीक है, Which of the following is not used mainly as biocontrol agents? Mainly इनमें से बाय कंट्रोल एजेंट्स की तरह कौन नहीं मिलता है? ऑप्शन नंबर डी, एनाबेना। ठीक है, नाइट्रोजन फिक्सेशन के अंदर आ जाएगा ना, नॉस्टॉक, एनाबेना सुना होगा। रिकॉल करो जितने भी कंसेप्ट्स है ना, जब क्वेश्चन आता है उन कंसेप्ट्स को रिकॉल किया करो। Which of the following is not a pyrimidine? Pyrimidine कौन नहीं है इसमें से?
हम्म, ऑप्शन नंबर सी ग्वानिन, क्योंकि वो प्यूरीन है, है ना, ग्वानिन और थाइमीन प्यूरीन होते हैं। चलो, arrange the following event of meiosis in correct sequence. आपको पता है मियोसिस कैसे होती है, राइट? आपको दिए गए यहाँ पर चार स्टेटमेंट्स हैं, आपको इन्हें अरेंज करना है करेक्ट सीक्वेंस में, और जो आपका सीक्वेंस बनेगा वो आपके सही ऑप्शन में गिवन है। कर लिया? सबसे पहले क्या होता है? साइनेप्सिस, देन क्या होता है, यानी कि बी पार्ट पहले आ जाएगा। चलो उसके बाद क्या होता है, उसके बाद क्या होगा, साइनेप्सिस करने के बाद भाई क्रॉसिंग ओवर कराएँगे ना, तब जाके बाकी चीजें होंगी, काइस्माटा वगैरह। तो क्रॉसिंग ओवर यानी कि ए, उसके बाद टर्मिनल्स के पास पहुँचेंगे, टर्मिनलाइजेशन हो गया, सी, और ये क्या हो गया आपका डिसअपियरेंस, सबसे लास्ट में न्यूक्लियस वगैरह डिसअपियर होते हैं, ठीक है, डी। ये सीक्वेंस आपको कहीं दिख रहा है? ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है। चलो आगे बढ़ते हैं। सही किया था ना ये तो, या ये भी गलत किया? अगर गलत किया है तो सीखो, है ना, सीखने का टाइम अभी है, neet एग्जाम में नहीं होगा, जो आपका मेन एग्जामिनेशन का डे होगा उस दिन आपके पास सीखने का टाइम नहीं है, लेकिन अभी आपकी गलतियाँ सुधारने का टाइम आपके पास ही है। A non proteinaceous enzyme is, एक नॉन प्रोटीनेशियस एंजाइम का नाम बताओ। यहाँ पर हम क्या कहते हैं, एंजाइम क्या होता है, प्रोटीनेशियस स्ट्रक्चर। तो यहाँ पर नॉन प्रोटीनेशियस एंजाइम कौन सा है? लाइसोजाइम, ठीक है। आपके टीयर्स होते हैं ना जो आपके आँसू, उसके अंदर भी आपको ये देखने को मिलता है, ठीक है। चलो, spindle fibres attach on to, spindle fibres attach on to, किस पर अटैच होते हैं spindle fibres? Correct option here is option number D, centromere of the chromosome. The spindle fibers attach on to centromere of the chromosome. Clear है ये चीज? सेंट्रोमियर से जाके तो अटैच होंगे, क्लियर? इस स्ट्रक्चर पे spindle fibres. During which phase of cell cycle amount of DNA in a cell remains at 4 chromosome level if the initial amount is noted at 2 chromosome? अगर 2 क्रोमोसोम था, अब वो 4 क्रोमोसोम हो चुका है, तो सेल साइकिल के किस फेज पर ये कंडीशन होगी बताओ?
बिल्कुल जी टू में भी होगा क्योंकि एस फेज में उसका रेप्लिकेशन हो चुका है, सिंथेसिस हो चुका है, और एम फेज में भी होगा, ठीक है, क्योंकि एस के बाद ही जी टू और एम फेज आते हैं, ठीक है। कहोगे मैम बहुत गंदी राइटिंग हो रही है, चलो यहाँ पर लिख देते हैं। आपका सबसे पहले कौन सा आता है? जी नॉट, जिसके अंदर जब कोई काम नहीं है वो वाले होंगे, G one S G two M, इस तरीके से होता है, ठीक है। तो एस में तो भाई पहले से वो टू सी आ रहा था, ठीक है, एस में जब वो आया तो कितना हो गया? फोर सी हो गया। अब यहाँ से आगे क्या रहेगा? Four C, four C, four, इसकी वो हो गई, ठीक है, फोर कार्बन। मैं केमिस्ट्री लेकर के आ गई हूँ, फोर क्रोमोसोम होगा, है ना, ठीक है। चलो कार्बन नहीं होगा, क्रोमोसोम होगा, ठीक है। वो, अ, जो बोलते हैं केमिस्ट्री इसके अंदर हमने लेकर के आ गए हम, है ना, कोई बात नहीं, biology पर ही रहते हैं। The most abundant protein in animal world is, सबसे ज्यादा मिलने वाला प्रोटीन एनिमल वर्ल्ड में कौन सा है? सिंपल, आपकी स्किन को बहुत ज्यादा जरूरत है इसकी, collagen, option number A. Which part of poppy plant is used to obtain the drug smack? Poppy plant का कौन सा पार्ट यूज किया जाता है for the drug smack? NCERT में गिवन है बच्चों ये, ऑप्शन नंबर बी लेटेक्स, ठीक है। Which one of the following is not a property of cancerous cell cells? <laughs> ठीक है, इनमें से कैंसरस सेल्स की प्रॉपर्टी क्या नहीं है? बताओ जल्दी से बताओ क्या क्या है। पहले ये देखो, आपको नहीं वाला अपने आप मिल जाएगा। नॉट पर हम ये कर देते हैं, रुको एक सेकेंड, हम ना नॉट पर ये कर देंगे, हाईलाइट कर दिया हमने, ठीक है। बताओ ऑप्शन नंबर, बिल्कुल सही बोल रहे हो, दे शो कॉन्टैक्ट इनहिबिशन। हम चलो ये अब हाईलाइटर काम नहीं करेगा, हमारा पेन काम करेगा, ठीक है। दे शो कॉन्टैक्ट इनहिबिशन, बिल्कुल नहीं, इनहिबिट नहीं होते हैं, clear. Which of the following set of disease is caused by bacteria? इनमें से कौन सी डिजीज है जो कि बैक्टीरिया के द्वारा होती है? Option number A cholera and tetanus. इनमें से कौन सी डिजीज है जो कि बैक्टीरिया के द्वारा होगी? Cholera and tetanus. Clear. In an ecosystem the rate of production of organic matter during the photosynthesis is termed as. इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? इकोसिस्टम के दौरान जब हम ऑर्गेनिक मैटर को प्रोड्यूस करते हैं during photosynthesis method, it is known as.
Correct, GPP, gross primary productivity. Clear? Next question पे चलते हैं। Industrial melanism is an example of, किसका एग्जाम्पल है ये? इकोसिस्टम चैप्टर में आप पढ़ते हो, ठीक है, इस टाइप के जो चैप्टर्स होते हैं ना डे टू डे लाइफ वाले, उन चैप्टर्स में आप इन चीजों को पढ़ते हो। तो इंडस्ट्रियल मेलानिज्म किसका एग्जाम्पल है? करेक्ट ऑप्शन नेचुरल सिलेक्शन, ठीक है, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट उसका एग्जाम्पल है ये। Which enzyme will be produced in a cell in which there is a non-sense mutation in the LAC-Y gene? कौन सा एंजाइम प्रोड्यूस होगा सेल में जहाँ पर नॉन सेंस म्यूटेशन ऑलरेडी हो रही है लैक वाई जीन के अंदर? नॉन सेंस म्यूटेशन मतलब कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे, ठीक है, बताओ। अब देखो नॉन सेंस म्यूटेशन का मतलब ये नहीं है कि म्यूटेशन के अंदर कोई सेंस ही नहीं है, there are different type of mutation. Clear? आई मेरी बात समझ में? करेक्ट आंसर बताओ इसका। ऑप्शन नंबर बिल्कुल डी, बीटा गैलेक्टोसाइडेज, ठीक है। नॉन सेंस म्यूटेशन ना बेसिकली एक स्टॉप म्यूटेशन होती है। इसके अंदर क्या होता है, डीएनए के अंदर चेंज आ जाता है। वाई डीएनए के अंदर चेंज क्यों आया? एडिशन वगैरह की वजह से। और जब डीएनए के अंदर चेंज आ जाएगा वो कॉज करेगा प्रोटीन को टर्मिनेट होने के लिए और एंड करने के लिए ट्रांसलेशन के प्रोसेस को। क्लियर? क्लियर है ये चीज? एंड हो जाता है प्रोसेस के अंदर। Removal of RNA polymerase 3 from nucleoplasm will affect the synthesis of, भाई आरएनए पॉलीमरेज की जरूरत किसके लिए पड़ती है बताओ? ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा, tRNA. RNA polymerase 3 will form tRNA, ठीक है। तो अगर वही नहीं यहाँ पर हो रहा है, आरएनए पॉलीमरेज 3 को ही आपने हटा दिया, तो क्या टीआरएनए बनेगा? नहीं बनेगा, right. Expressed sequence tags EST refers to polypeptide expressed, DNA polymorphism, novel DNA sequences या genes expressed as RNA. Correct option, option number D, genes expressed as RNA. Okay. In Antirrhinum, snapdragon का नाम है ये, a red flower was crossed with a white flower. एक रेड फ्लावर था, ठीक है, और एक आपका व्हाइट फ्लावर था, उसको आपने क्या कराया, क्रॉसिंग ओवर करा दिया, और उसकी एफ वन जनरेशन जो है ना उसमें आपको ना पिंक कलर के फ्लावर देखने को मिल गए भाई, ठीक है, आप समझ लो पिंक कलर के फ्लावर देखने को मिल गए, ये कर देते हैं जिससे लगे कि पिंक कलर के फ्लावर हैं, ठीक है। जब हमने देखा when pink flowers were selfed, हम, हमने इनको सेल्फिंग करा दी, आर एन और आर एन, इसकी सेल्फिंग करा दी, तो एफ टू जनरेशन ने नए फ्लावर दिखा दिए जो कि है वाइट।
क्लियर? तो ये स्टेटमेंट क्या शो कर रही है, ऐसा क्यों हो रहा है? या तो हमें, या तो हमें अगर हमने रेड और वाइट का क्रॉसिंग ओवर कराया है तो रेड ही मिलने चाहिए या फिर वाइट ही मिलने चाहिए। क्लियर? या तो यहाँ पर ये नहीं होगा, या तो यहाँ पर रेड ही मिलने चाहिए तो व्हाइट मिलने चाहिए, पिंक कहाँ से आ रहे हैं? और दूसरी बार में हमें सिर्फ व्हाइट मिले, ठीक है, ये पिंक कहाँ से आए? It is showing law of segregation यहाँ पर अप्लाई नहीं होगा, ठीक है। सेग्रीगेशन मतलब या तो डोमिनेंट वाला आ रहा है या तो रिसेसिव वाला आ रहा है। क्लियर है ना? इनकम्प्लीट डोमिनेंस, पिंक कलर तभी तो आ रहा है। Fetal ejection reflex in human female is induced by, जो फीटल इजेक्शन रिफ्लेक्स कॉज होता है ह्यूमन फीमेल के अंदर वो किसके द्वारा इंड्यूस होता है? Differentiation of mammary glands, pressure exerted by amniotic fluid, release of oxytocin from pituitary या fully developed fetus and placenta. आखिर जो फीटल इजेक्शन का रिफ्लेक्स है during the time of the delivery, उस टाइम पर ह्यूमन फीमेल में वो किसके द्वारा इंड्यूस किया जाता है? प्लासेंटा से भी होगा और जो फीटस है वो भी वहां पर रिफ्लेक्स कॉज करता है, तभी वो पर्सन, वो फीमेल लेबर पेन के अंदर जाते हैं। तो option number D, fully developed fetus and placenta induce the fetal ejection reflex. Simple question का simple answer. Okay, thank you so much for watching this video. I hope आपको सारे क्वेश्चन इजी लगे होंगे। अगर आपको इजी, मॉडरेट और डिफिकल्ट में से किसी भी टाइप का, किसी भी लेवल के क्वेश्चंस लगे हैं तो प्लीज़ आप मुझे ज़रूर बताओ। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लो बिकॉज आज डे 2 था हमारा। नेक्स्ट वीडियो आपको कल मिल जाएगी डे 3 पर, लेकिन आपको प्रिपेयर होकर रहना है। और अगर आप चैप्टर वाइज भी करना चाहते हो ना क्वेश्चंस को, वो भी मैं ऑलरेडी unacademy पर करा रही हूँ, तो आप वहाँ पर भी जाकर के लाइव क्लासेस को अटेंड कर सकते हो। और अगर आप क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हो तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरे न्यू चैनल का लिंक मिल जाएगा, जिसके अंदर मैं आपको, आ, क्लास ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर कर रही हूँ, तो आप उसके लिए भी उस चैनल को फॉलो कर सकते हो। With that said guys, have a good day, bye bye, मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ।